चक्रविद्धी ब्याज युक्त समस्याएं किष्ट योजना में जहां किष्ट प्रतिमाह दी जाती है तथा कुल समय एक वर्ष से कम है ऐसे उधारणों में साधारण ब्याज का प्रयोग हुआ है कई बार एक वर्ष से कम समय में भी विक्रेता चक्रविद्धी ब्याज लेता है ऐसे में ब्याज अर्धवार्शिक या तिमाही संयोजित होता है कभी कभी किष्टें एक वर्ष से अधिक समय तक दी जाती है तब भी इसकी गढ़ना चक्रविद्धी ब्याज से की जाती है उधारन उन्निस एक फ्रेज जिसका नगत मूल्य 15,000 रुपए है किष्ट योजना में यह 2,250 रुपए ततकाल नगत भुगतान के पश्चात दो अर्ध वार्षिक समान किष्टों में 8 प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर्द पर उपलब्ध है यदि ब्याज प्रती 6 माही संयोजित किया जाए तो प्रत्ते किष्ट की राशिक ज्यात कीजिए उधारन उन्निस हल प्रश्ट में फ्रिच का नकत मोल्य दिया गया है पंद्रह हजार रुपे साथ ही जो ततकाल नगत भुगतान किया गया वह है दो हजार दो सो पचास रुपे अब हम शेश देराशी याद कर सकते हैं शेश देराशी बराबर होगा पंद्रह हजार जो कि उसका नकत मोल्य है रिंड जितना ततकाल नगत भुगतान किया गया याने कि दो हजार दो सो पचास रुपे इस प्रकार यह होगा बारह हजार साथ सो पचास रुपे प्रश्ट में ब्याच की दर भी दी गई है ब्याच की दर है बराबर आठ प्रतिशत परन्तु यहाँ आठ प्रतिशत वार्शिक है और हमें गढ़ना जो करनी है वह अर्धवाशिक करनी है तो दर कितनी होगी चार प्रतिशत प्रतिशे माही इसलिए अब हम किष्ट की राशी ग्याद कर सकते हैं हम मान लेते हैं कि प्रतिएक याने की प्रतिशे माही जो किष्ट की राशी है वह एक्स रुपए है तथा पीवन वा पीटू क्रमशह पहली और दूसरी राशी के मूलधन है है तब हम किष्ट राशी की गढ़ना कर सकते हैं चलिए आगे देखते हैं किष्ट राशी की गढ़ना करने के लिए हम यह देख सकते हैं कि पहले छे माही के लिए जो किष्ट राशी है वह पहले छे माही का मिश्ट धन होगा इसलिए हम कह सकते हैं कि X बराबर P1 याने कि पहले छे माही का मूलधन गुणित एक धन आर बटे 100 और घात N इसी प्रकार दूसरे छे माही की किष्ट राशी जो है वह भी होगी X बराबर P2 याने कि दूसरे छे माही का मूलधन गुणित एक धन आर बटे 100 पुरे की घात N जहां हम इनके मान रख दे तो P1 अभी हमें ग्यात नहीं है इससे हमने व्यक्त किया हुआ है साथ ही एक धन आर ब्याच की दर दी गई है चार बटे 100 और ये पहले छे माही के लिए है इसलिए N का मान होगा 1 दूसरे छे माही के किष्ट के बारे में बात करें तो हमें मिलेगा एक धन ब्याच की दर समान है याने की 4 और अब समय होगा N का मान 2 चलिए इससे हल करते हैं तो X बराबर P1 एक धन चार बटे 100 को यदि सरल कर लें तो हमें मिलेगा एक बटे 25 और यहाँ पर पुना हम हल करें तो यह पुना हो जाएगा फिर से एक बटे 25 पुरे की घान 2 आगे हल करने पर P1 गुणित एक धन एक बटे 25 याने कि हम इसे लिखेंगे 26 बटे 25 और यहाँ पर दूसरे महा के लिए जो हमें ग्यात होगा दूसरे 6 मही के लिए जो हमें किष्ट राशी ग्यात होगी वह भी होगी एक बटे पुणित 26 बटे 25 पुरे की घान 2 पुना हल करने पर यहाँ से यदि हम पहले 6 मही के लिए मूलधन की गढ़ना करना चाहें तो हमें मिलेगा पीवन बराबर 25 बटे 26 गुनित एकस इसी प्रकार दूसरे 6 मही के मूलधन की गढ़ना यहाँ से लिए तो मिलेगा पीटु बराबर 25 बटे 26 पुरे की घान 2 गुनित एकस अब हम देख सकते हैं कि जो शेश देयराशी है 12,750 रुपए वह इन दोनों मूलधनों के योग के बराबर होगी तो अब हम लिख सकते हैं अतह 12,750 बराबर पीवन याने पहले 6 मही के लिए मूलधन धन पीटु याने की दूसरे 6 मही के लिए मूलधन चलिए इसे आगे हल करते हैं फ्रिच के नगत मूल्य में से ततकाल नगत भुकतान की राशी को घटाने के पाश्यात जो शेश देयराशी मिली थी वह है 12,750 रुपए और इसका मान पहले 6 मही के मूलधन धन दूसरे 6 मही के मूलधन के योग के बराबर होगा तो अब हम इसमें P1, P2 के मान को रख देते हैं P1 का मान हमें प्राप्त हुआ है 25 बटे 26 गुनित X उसी प्रकार P2 का मान है 25 बटे 26 पुरे का वर्ग गुनित X यहां से हम देख सकते हैं कि इन दोनों पदों में 25 बटे 26 गुनित X जो है वह उभैनिश्ट लिया जा सकता है तो हम इसे हल करते हैं 25 बटे 26 गुनित X और कोश्टक में हमारे पास बचेगा इस पद में 25 बटे 26 गुनित X उभैनिश्ट लिया जा चुका है तो यहाँ पर आएगा एक धन यहाँ पर हमारे पास यह पत वर्ग में है इसलिए 25 बटे 26 बचेगा और X भी जो है वो उभेनिष्ट निकाला जा चुका है तो हमें मिला 2750 बचेगा 25 बटे 26 बचेगा चलिए इसे आगे हल करते हैं तो हमें मिलेगा 2750 बचेगा 25 बटे 26 बचेगा और कोश्टक में हो जाएगा 26 धन 25 बचेगा पुना हल करने पर 2750 बचेगा 25 बचेगा 25 बचेगा 26 अब X के मान के लिए इसे हमें हल करना होगा तो हमें प्राप्त होगा एक्स बराबर 2750 गुनित 26 बचेगा 25 बचेगा 25 बचेगा ओर करते हैं हमें एक्स का मान प्राप्त हुआ था एक्स बराबर 12,750 गुनित 26 गुनित 26 बटे 25 गुनित 59 इसे हल करते हैं 25 के पहाड़े से काटने पर हमें प्राप्थ होगा 25 से कम 25 और ये जाएगा 510 बार में इसके पशाथ 59 के पहाड़े से हल करने पर ये होगा 59 और 59 दहां 510 इस प्रकार एक्स का मान 10 गुनित 26 गुनित 26 बटे 1 याने कि हम लिख सकते हैं एक्स पराबर 6760 रुपए तो हमें प्रत्य किष्ट की जो राशी प्राप्थ होईवा होई बराबर 6760 रुपए इस प्रकार प्रश्न खल हुआ प्रकार प्राबर क्सकते हुआई यहा हुआई और 59 रुपए मुआई प्रकार ट करने टूँए